Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel KR Exam में। दोस्तों आज इस वीडियो में बायोलॉजी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर को कवर करेंगे जो कि koshika है। दोस्तों आपको बता दूं, koshika चैप्टर से आपके प्रत्येक एग्जाम में, प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाता है। तो आज इस वीडियो में हम लोग koshika के बारे में तथा koshika के जितने भी सारे अंग हैं, कोशिकांग के बारे में जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चंस को बहुत ही सरल तरीके से समझेंगे। और मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके एग्जाम में koshika से संबंधित कोई भी क्वेश्चंस आपसे नहीं छूटेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि koshika होता क्या है। तो दोस्तों शरीर की सबसे छोटी इकाई यानी शरीर जो बना है, चाहे वो पेड़ पौधों में हो या फिर जंतु यानी हम लोग में हो, सबसे छोटा हिस्सा जिससे मिलकर हमारा शरीर बना है उसे क्या कहते हैं, koshika कहते हैं। इसको और बेहतर तरीके से समझते हैं। मान लीजिए कोई घर वगैरह जो बनाया जाता है उसमें बहुत सारे चीज़ का प्रयोग होता है, लेकिन सबसे छोटा हिस्सा किसका प्रयोग होता है, तो बहुत सारे ईंट मिलकर जो है घर का निर्माण करते हैं। उसमें बहुत सारे जो ईंट होते हैं वो मिलकर सबसे पहले दीवार का निर्माण करते हैं, फिर घर बनता है। तो इसी प्रकार सबसे छोटा हिस्सा क्या कहलाता है, ईंट कहलाता है। उसी प्रकार सबसे छोटा हिस्सा जिससे हमारा शरीर मिलकर बना है उसे क्या कहते हैं, koshika कहते हैं। तो बहुत सारे koshika मिलकर हमारे शरीर में ऊतक का निर्माण करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ आपको बहुत सारे कोशिकाएं दिख रही होंगी, तो वो मिलकर हमारे शरीर में किसका निर्माण करते हैं, ऊतक का निर्माण करते हैं। और बहुत सारे ऊतक मिलकर हमारे शरीर में अंग का निर्माण करते हैं और अंग, बहुत सारे अंग मिलकर हमारे शरीर में जो है बॉडी यानी शरीर का निर्माण कर लेते हैं। तो इसमें सबसे छोटी इकाई क्या होती है, koshika होती है। आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा koshika क्या होती है। हमारे शरीर की सबसे छोटी क्रियात्मक तथा, अ, संरचनात्मक इकाई क्या होती है, koshika होती है। यानी हमारे शरीर में काम करने वाली सबसे छोटी इकाई या फिर, अ, हमारे शरीर की सं-, अ, संरचना की दृष्टि से भी सबसे छोटी इकाई क्या होती है, koshika होती है। आपको koshika बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप समझते हैं कि koshika का अध्ययन क्या कहलाता है। किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप पढ़ते हैं या उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं तो उस चीज़ का अध्ययन कहलाता है। जैसे किडनी का अध्ययन क्या कहलाता है, नेफ्रोलॉजी कहलाता है। दिल या हृदय का अध्ययन क्या कहलाता है, कार्डियोलॉजी कहलाता है। इसी प्रकार अगर koshika का अध्ययन करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, cytology कहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। koshika का अध्ययन क्या कहलाता है, cytology कहलाता है। अब बात करते हैं कि koshika की खोज पहली बार किसने की थी। तो दोस्तों koshika की खोज सबसे पहले रॉबर्ट हुक, अंग्रेजी वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। अ, लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि उन्होंने मृत koshika की खोज कर दी। जो भी हो, koshika विज्ञान का जनक अगर आपको पूछे कि koshika विज्ञान का जनक किसे कहते हैं तो आप रो-, अ, रॉबर्ट हुक मारिएगा। koshika की खोज सबसे पहले किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने ही किया था। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा आप। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग कि koshika की खोज तो आपको पता चल गया कि मृत कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। अब बात करते हैं जीवित कोशिका की खोज किसने की थी। तो दोस्तों जीवित कोशिका की खोज जो है आपके Antony van Leeuwenhoek, Antony van Leeuwenhoek ने किया था। उसके बाद आपको बता दूं दोस्तों, एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक को जीवाणु विज्ञान के जनक भी कहते हैं, यानी जीवाणु का खोज भी किसने किया था? एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने ही किया था। फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी यानी जीवाणु विज्ञान के जनक किसे कहते हैं? एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। जीवाणु के खोजकर्ता वही हैं, इसीलिए उसे फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे हम लोग। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, यानी कोशिका सिद्धांत जो दिया था वो किसने दिया। तो दोस्तों दो वैज्ञानिक ने मिलकर कोशिका सिद्धांत दिया था, स्लाइडेन तथा स्वान ने। स्लाइडेन तथा स्वान ने, इन्होंने दोनों ने मिलकर कोशिका सिद्धांत दिया था। बहुत बड़ा सिद्धांत नहीं था, उन्होंने बस यही बताया था कि हमारा शरीर जो है वो किससे मिलकर बना है, कोशिकाओं से मिलकर बना है। स्लाइडेन ने बताया था कि पेड़ पौधों का शरीर जो है वो कोशिकाओं से मिलकर बना है। उसके बाद स्वान ने ये बताया कि नहीं, हमारा शरीर भी कोशिकाओं से मिलकर बना है। इस प्रकार दोनों ने मिलकर एक कोशिका सिद्धांत दे दिया। उसमें बताया गया कि कोशिका यानी कोशिका से मिलकर जो है मानव बॉडी या फिर पेड़ पौधों का जो शरीर है वो कोशिकाओं से मिलकर बना है। इसी को कोशिका सिद्धांत कहते हैं। इसका प्रतिपादन किसने किया था? स्लाइडेन तथा स्वान ने। याद रखिएगा आप। तो चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे छोटी कोशिका क्या होती है, सबसे छोटी कोशिका, तो आप कहिएगा माइकोप्लाज्मा। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए कि सबसे छोटी कोशिका क्या होती है तो माइकोप्लाज्मा। ठीक है दोस्तों। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है, सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है, तो शुतुरमुर्ग के जो अंडे होते हैं, शुतुरमुर्ग के अंडे, उसकी कोशिका जो होती है वो सबसे बड़ी होती है। याद रखिएगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम लोग आगे। और दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका क्या होती है तो आप शुक्राणु बोलिएगा। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका क्या होती है? शुक्राणु। और मानव शरीर में अगर सबसे बड़ी कोशिका की बात की जाए तो वो अंडाणु होती है। याद रखिएगा, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु होती है। और अगर ओवरऑल में सबसे छोटी बोली जाए तो आप माइकोप्लाज्मा कहिएगा। और ओवरऑल में सबसे बड़ी क्या होती है? शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका। याद रखिएगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका क्या होती है। मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, तो दोस्तों मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र यानी न्यूरॉन की कोशिका होती है। याद रखिएगा, सबसे लंबी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका अगर पूछी जाए मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका तो आप ओवम कहिएगा, लेकिन मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका क्या होती है? तंत्रिका तंत्र की कोशिका। याद रहेगा आपको। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि कोशिका के बारे में आप बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ गए होंगे।
अब बात करते हैं कोशिका के अंग के बारे में। कोशिका के अंदर बहुत सारे अंग होते हैं जिसे हम लोग कोशिकांग कहते हैं, जिसमें मुख्य कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, माइटोकॉन्ड्रिया, तारककाय, अंतःप्रद्रव्य जालिका, राइबोसोम, ऐसे बहुत सारे अंग होते हैं। तो चलिए सभी अंगों को हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बढ़िया तरीके से समझते हैं, और क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं सभी अंगों के बारे में, तो चलिए सब लोग, सभी अंगों को अलग-अलग से बढ़िया तरीके से हम लोग समझते हैं। तो दोस्तों कोशिकांग में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कोशिका झिल्ली के बारे में, जिसको हम लोग सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं। आपको बता दूं कोशिका के जितने भी सारे अंग पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, केंद्रक वगैरह जितने भी अंग पाए जाते हैं सभी कोशिका झिल्ली के अंदर ही होते हैं। यानी कोशिका झिल्ली, अ, कोशिका के बाहरी परत जो होती है, जो आप देख सकते हैं यहाँ फिगर में, ये, ये जो बाहरी परत आपको दिख रही है इसको क्या कहते हैं, कोशिका झिल्ली कहते हैं। कोशिका के सभी अंग इसी के अंदर पाए जाते हैं। याद रहेगा आपको, कोशिका के जितने भी सारे अंग हैं वो कोशिका झिल्ली के अंदर बंद रहते हैं। अब बात करते हैं कोशिका झिल्ली का काम क्या है। तो इसका काम है बाहर से आने वाले पदार्थों का चयन करना तथा अंदर से बाहर जाने वाले पदार्थों का चयन करना, ठीक है। याद रहेगा आपको, बाहर से आने वाले पदार्थों का तथा अंदर से बाहर जाने वाले पदार्थों का चयन करता है, यानी ये एक दरबान का टाइप का काम करता है कि किसको अंदर जाने दे, आ, किस पदार्थ को अंदर आने देना है, किस पदार्थ को बाहर जाने देना है, यही सब का चयन करता है, ठीक है। याद रहेगा आपको, कोशिका झिल्ली, अ, एनिमल में और प्लांट में दोनों में पाया जाता है, यानी जंतु और पादप दोनों में पाया जाता है। और कोश-, इसको विशेष करके याद रखना आपको, बहुत एग्जाम में तो ये बहुत बार पूछा गया है कि कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है। तो याद रहेगा आपको, कोशिका झिल्ली प्रोटीन की बनी होती है, कोशिका झिल्ली प्रोटीन की बनी होती है। ये सब आपको याद रखना है। पहला बात, ये सारा जो क्वेश्चन मैं आपको जो बता रहा हूँ सभी आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो कोशिका के सभी अंग कोशिका झिल्ली के अंदर पाए जाते हैं। इसका मुख्य काम बाहर से आने वाले पदार्थों का चयन करना तथा अंदर से बाहर जाने वाले पदार्थों का चयन करना है, ठीक है। ये पादपों में भी पाया जाता है, जानवरों में भी यानी एनिमल में भी पाया जाता है। यह प्रोटीन का बना होता है। याद रहेगा आपको कोशिका झिल्ली के बारे में। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। दोस्तों अब बात करते हैं कोशिका भित्ति के बारे में। कोशिका भित्ति जिसको हम लोग सेल वॉल कहते हैं, ये सिर्फ पेड़ पौधों में पाया जाता है, ये जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। इसका मुख्य काम सुरक्षा देना, इसका मुख्य काम क्या है, सुरक्षा देना तथा आकार, जो आकार है स्ट्रक्चर प्रदान करना, ठीक है। तो कोशिका भित्ति केवल पेड़ पौधों में पाया जाता है। यह सेलुलोज की बनी होती है। याद रखिएगा दोस्तों, कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। कागज कपड़ा जो बनता है ये सेलुलोज का ही बनता है। तो ये भी याद रखिएगा कि कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है तथा कागज वगैरह जो बनता है, कपड़ा वगैरह, ये भी सेलुलोज से ही बनता है, ठीक है।
और, और एक चीज़ याद रखना है कि जीवाणु, जीवाणु जो होती है ये भी एक क्या है, पादप है। तो जीवाणु जो, जीवाणु की जो कोशिका भित्ति होती है वो पेप्टिडोग्लाइकेन की होती है और कवक की कोशिका भित्ति किसकी होती है, काइटिन की होती है। याद रहेगा आपको। चार, तीन चीज़ें याद रखना है कोशिका भित्ति के बारे में। पहली चीज़, यह केवल पादपों में पाया जाता है, यानी जंतु में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। इसका काम सुरक्षा प्रदान करना तथा आकार देना होता है। यह सेलुलोज की बनी होती है और कोशिका जो भित्ति होती है, ये जीवाणु में जो कोशिका भित्ति पाई जाती है वो पेप्टिडोग्लाइकेन तथा कवक में जो कोशिका भित्ति पाई जाती है उसको क्या कहते हैं, काइटिन कहते हैं। इतना याद रहेगा आपको। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। दोस्तों अब बात करते हैं कोशिकांग में माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। इसका खोज, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने किया था? अल्टमैन ने किया था। याद रहेगा आपको, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने किया था? अल्टमैन ने किया था। इसका काम है आंतरिक श्वसन। श्वसन दो प्रकार से होता है, एक तो बाह्य, बाह्य श्वसन होता है जो फेफड़ा में होता है, और आंतरिक श्वसन हमारा कहाँ होता है, वो होता है कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में। तो याद रहेगा आपको कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज सबसे पहले अल्टमैन ने किया था और इसका काम, माइटोकॉन्ड्रिया का जो मुख्य काम है वो आंतरिक श्वसन तथा ऊर्जा निर्माण करना। तो अगर आप को बता दूं, श्वसन के दौरान ही हमें ऊर्जा मिलती है। श्वसन अगर करते हैं तभी हमें ऊर्जा की प्राप्ति होती है, श्वसन से ही ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो याद रखिएगा कि अगर श्वसन, आंतरिक श्वसन माइटोकॉन्ड्रिया करता है तो उससे ही हमें ऊर्जा मिलती है। तो ये भी पूछ देता है कि माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या है, आंतरिक श्वसन तथा ऊर्जा निर्माण करना। तो ये याद रखिएगा। इसीलिए चूंकि यहाँ ऊर्जा का निर्माण होता है इसीलिए इसे ऊर्जा घर या पावर हाउस भी कहते हैं। याद रहेगा, माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा घर या पावर हाउस भी कहते हैं। इसके आंतरिक दीवार को, माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक दीवार को क्या कहते हैं, क्रिस्टी कहते हैं। इसको भी याद रखना आपको। इसमें आपको याद रखना है क्या क्या, माइटोकॉन्ड्रिया खोज किसने किया था, अल्टमैन ने किया था। पहला याद रखना है। दूसरा क्या याद रखना है, इसका मुख्य काम श्वसन तथा ऊर्जा निर्माण करना। इसे ऊर्जागृह या पावर हाउस भी कहते हैं। इसके आंतरिक दीवार को क्या कहते हैं, क्रिस्टी कहते हैं। याद रहेगा आपको। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो दोस्तों नेक्स्ट कोशिकांग के बारे में हम लोग पढ़ते हैं गोल्जी का, यानी गोल्जी बॉडी। इसको गोल्जी बॉडी भी कहते हैं। इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने किया था। याद रहेगा आपको, कैमिलो गोल्जी नाम से ही पता चल रहा है कि गोल्जी बॉडी या गोल्जी काय की खोज किसने किया था, कैमिलो गोल्जी। दूसरा याद रखना है कि इसका मुख्य काम क्या है, गोल्जी बॉडी का मुख्य काम क्या है, परिवहन करना यानी ट्रांसपोर्ट करना। गोल्जी काय का मुख्य काम ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन का है और इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने किया था। याद रहेगा आपको। तो चलिए दोस्तों अगले कोशिकांग के बारे में हम लोग जानते हैं। अगला जो कोशिकांग है वो रसधानी है, ठीक है, जिसको हम लोग वैक्यूल्स कहते हैं। इसका मुख्य काम है जल को संग्रह करके रखना, ठीक है। जल को संग्रह किया जाता है हमारे शरीर में जो जल है उसको संग्रह कौन करता है? कोशिका के अंदर जो रसधानी है, वैक्यूल्स है, वही संग्रह करके रखता है, ठीक है, याद रहेगा आपको। रसधानी जो है पादप में यानी पेड़ पौधों में बड़ा होता है, जबकि जंतु कोशिका, कोशिका में छोटा होता है, याद रहेगा आपको। रसधानी का मुख्य काम क्या है? जल को संग्रह करके रखना। ये पादपों में यानी पेड़ पौधों में बड़ा होता है, जंतु यानी हम लोगों में ये छोटा होता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं तारककाय के बारे में। तारककाय यानी सेंट्रोसोम, इसकी खोज किसने की थी? बॉबरी ने किया था, याद रहेगा आपको। तारककाय की खोज बॉबरी ने किया था। इसका काम क्या है? cell division यानी कोशिका विभाजन। तारककाय का काम cell division यानी कोशिका विभाजन। हमारे शरीर में जो कोशिकाएं मर जाती है उसके स्थान पर नए कोशिकाओं का निर्माण कौन करता है? तारककाय करता है, याद रहेगा आपको। तारककाय हमारे शरीर में कोशिका विभाजन का काम करती है। यानी ठीक से समझिए, मान लीजिए हमें कहीं चोट वगैरह लग जाती है तो उस स्थान पर हमारी जो कोशिकाएं होती है वो मर जाती है, तो उस स्थान पर नए कोशिकाओं का निर्माण करना होता है, तो नए कोशिकाओं का निर्माण कौन करता है? ये करता है तारककाय, याद रहेगा आपको। और एक चीज़ याद रखना है कि अधिक cell division अगर हो जाए किसी स्थान पर, यानी जितनी होनी चाहिए उससे अधिक हो जाती है cell division, कोशिका विभाजन, तो उस स्थान पर ट्यूमर का रूप ले लेता है, ठीक है। तो और एक चीज़ आपको याद रखना है कि ब्रेन में ट्यूमर जो हो जाता है वो हमारा न्यूरॉन सेल में नहीं होता है, क्योंकि न्यूरॉन सेल में तो तारककाय पाया ही नहीं जाता है, न्यूरॉन सेल में तारककाय नहीं पाया जाता है, तो वहाँ cell division नहीं हो सकता। तो तारककाय अगर न्यूरॉन सेल में नहीं पाया जाता तो हमारे ब्रेन में जो ट्यूमर होता है वो कहाँ होता है? ग्लियल सेल में होता है, याद रखिएगा आपको। हमारे ब्रेन में जो है वो 90% क्या पाया जाता है? न्यूरॉन सेल पाया जाता है, और 10% क्या पाया जाता है? ग्लियल सेल पाया जाता है। तो ग्लियल सेल जो होता है वहीं पर जो होता है हमारा ट्यूमर वगैरह, जो मानव शरीर में ट्यूमर होता है वो कहाँ होता है? ग्लियल सेल में होता है, ये भी याद रखना आपको। तंत्रिका तंत्र में कोशिका विभाजन नहीं होता है क्योंकि वहाँ तारककाय नहीं पाया जाता। और एक चीज़ याद रखना है कि सबसे अधिक हमारे शरीर में सबसे अधिक कोशिका विभाजन कहाँ होता है? तो लीवर में होता है। हमारे शरीर में जो लीवर है वहाँ सबसे अधिक कोशिका विभाजन सबसे तेजी से होता है, ठीक है, याद रहेगा आपको। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं दोस्तों अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में। इसका जो काम है वो है आंतरिक सहायता देना। मैंने यहाँ नहीं लिखा, आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अंतःप्रद्रव्य जालिका जो है इसका काम क्या है? आंतरिक सहायता देना। ये ये कोशिका के अंदर कंकाल का काम करती है, इसलिए इसको आंतरिक कंकाल भी कहते हैं। कोशिका का आंतरिक कंकाल किसे कहा जाता है? अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को कहते हैं, ठीक है। इसमें दो हिस्सा होता है, एक होता है स्मूथ यानी चिकना हिस्सा होता है, दूसरा रफ यानी जो है खुदरा हिस्सा होता है। तो स्मूथ हिस्सा जो होता है वहाँ वसा का निर्माण होता है, याद रहेगा आपको। अंतःप्रद्रव्य जालिका में दो हिस्सा होता है, एक होता है चिकना हिस्सा जिसमें वसा का निर्माण होता है और दूसरा जो रफ हिस्सा होता है उसमें राइबोसोम पाया जाता है। अब राइबोसोम में प्रोटीन का निर्माण होता है, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। ये आपको यहाँ याद रखना है कि अंतःप्रद्रव्य जालिका का मुख्य काम जो है वो कंकाल का काम करता है, यानी कोशिका के अंदर जो है आंतरिक सहायता कौन देता है, वो अंतःप्रद्रव्य जालिका देता है। उसमें दो हिस्सा होता है, एक तो स्मूथ, यहाँ फोटो में आपको दिख रहा होगा स्मूथ होता है यानी चिकना हिस्सा होता है, वहाँ क्या होता है वसा का निर्माण होता है। और जो रफ हिस्सा होता है उसमें क्या पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है, और राइबोसोम में ही प्रोटीन का निर्माण होता है, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि राइबोसोम कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के खुदरे हिस्से में पाया जाता है, ठीक है। इसका काम क्या है, प्रोटीन का निर्माण करना। राइबोसोम का काम प्रोटीन का निर्माण करना। इसके खोजकर्ता कौन थे, पोलेट थे। याद रहेगा आपको, तीन चीजें याद रखना है। राइबोसोम का मुख्य काम जो है वो प्रोटीन का निर्माण करना है। दूसरा इसके खोजकर्ता कौन थे, पोलेट थे। और राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, एक तो सत्तर एस और दूसरा अस्सी एस, ठीक है। सत्तर एस और अस्सी एस। सत्तर एस जो है वो छोटे जीवों में, बहुत छोटे, जिसको हम लोग सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं, इसे खुली आंखों से नहीं देख सकते, जैसे कि नील हरित शैवाल, इस प्रकार के जो प्रोकैरियोटिक जीव जंतु होते हैं उसमें क्या पाए जाते हैं, उसमें पाया जाता है सत्तर एस। जबकि हम लोग में यानी पादप में या फिर जंतु में जो बड़े बड़े सेल होते हैं, बड़े जो जंतु होते हैं, उसमें क्या पाए जाते हैं, अस्सी एस, ठीक है, याद रहेगा आपको। राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री भी कहते हैं, प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम, क्योंकि वहाँ प्रोटीन का निर्माण होता है, तो इस प्रकार राइबोसोम को जो है प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहते हैं, याद रहेगा आपको। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट जानते हैं केंद्रक के बारे में। आपको बता दूं दोस्तों, केंद्रक के खोजकर्ता रॉबर्ट ब्राउन थे। केंद्रक के खोजकर्ता कौन थे, रॉबर्ट ब्राउन। तो केंद्रक जो है ये सभी को नियंत्रण करता है, सभी अंगों को नियंत्रण करता है, इसीलिए कोशिका का ब्रेन जो है किसको कहते हैं, केंद्रक को कहते हैं। कोशिका का ब्रेन, कोशिका का दिमाग किसे कहते हैं, केंद्रक को कहते हैं। ब्रेन ऑफ सेल किसे कहते हैं, केंद्रक को, याद रहेगा आपको। इसके अंदर क्रोमोसोम पाया जाता है और उसी के अंदर जो है जीन वगैरह, डीएनए वगैरह ये सब पाया जाता है। तो उतना आपको मैं आगे बताऊंगा डीएनए आरएनए में, आपको बस इतना याद रखना है कि केंद्रक, केंद्रक के अंदर क्या पाया जाता है, क्रोमोसोम पाया जाता है। केंद्रक के खोजकर्ता रॉबर्ट ब्राउन, इसके, इसको जो है कोशिका का ब्रेन भी कहते हैं। इसमें अ, सबसे बड़ा जो कोशिकांग है हमारे अ, कोशिका में, कोशिका के अंदर सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है, वो केंद्रक ही होता है, ठीक है। और सबसे छोटा कोशिकांग अगर आपसे पूछा जाए तो वो होता है राइबोसोम, जो प्रोटीन का निर्माण करता है, मैंने आपको पहले बताया। सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है, वो है केंद्रक, याद रहेगा आपको। केंद्रक में जो है 80% क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है और 10% डीएनए पाया जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है। मैं आपको जितना भी चीज़ें बता रहा हूँ सब आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि कोई क्वेश्चन ऐसे लिख दिया गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन आपके परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट हम लोग जानते हैं लाइसोसोम के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं, लाइसोसोम के खोजकर्ता कौन थे, डी डुबे, याद रहेगा आपको। लाइसोसोम के खोजकर्ता डी डुबे। आपको बता दूं, इसको अगर आप दो से तीन बार देख लेते हैं तो आपको ये याद हो जाएगा, क्योंकि मैं ये पूरी सीक्वेंस से आपको बता रहा हूँ। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहते हैं, क्योंकि ये जो है कभी ये जब भी कोई कोशिका कोशिका के अंग, जैसे कोई भी कोशिका का अंग ठीक से काम नहीं करता है तो उसके ऊपर यह जल अपघटन एंजाइम डाल देता है, जिससे उसकी जो है मृत्यु हो जाती है, या फिर वो जो मतलब मृत कोशिका है उसको पचाने का काम कौन करता है, वो करता है लाइसोसोम। याद रहेगा आपको, लाइसोसोम का काम क्या है, पाचन करना, ठीक है। इसकी खोजकर्ता कौन थे, डी डुबे। इसको आत्महत्या की थैली भी कहते हैं, एटम बम कहते हैं, क्योंकि ये जो है कभी-कभी जब बहुत सारे कोशिकाएं काम नहीं, कोशिका के अंग काम नहीं करते हैं तब ये खुद को ब्लास्ट कर लेता है, इसीलिए इसको आत्महत्या की थैली भी कहते हैं। याद रहेगा आपको। और एक चीज़ याद रखना है कि आरबीसी में लाइसोसोम नहीं पाया जाता, रेड ब्लड Cell, Cell जो है उसमें क्या आरबीसी जो है नहीं पाया जाता है। तो अगर आरबीसी नहीं पाया जाता तो वहाँ की कोशिकाएं जो मर जाएंगी तो उसका पाचन कैसे होगा, तो इसके लिए प्लीहा होता है, ठीक है। यह, ये भी याद रखना है कि आरबीसी का जो कब्रिस्तान किसे कहा जाता है, प्लीहा कहा जाता है, प्लीहा को, प्लीहा को कहा जाता है आरबीसी का कब्रिस्तान। और इसको ब्लड बैंक भी कहते हैं, क्योंकि ब-, अ, हमारे शरीर में ब्लड कहाँ संग्रह रहता है, संचय रहता है, तो वो रहता है प्लीहा में, याद रहेगा आपको। तो हमारे ब्लड, जो शरीर में ब्लड है वो कहाँ संग्रहित होकर रहता है, प्लीहा में। ये भी याद रखना है कि ब्लड बैंक किसको कहते हैं, प्लीहा को कहते हैं। इसमें तीन चार चीज़ें आपको याद रखना है कि इसके खोजकर्ता, लाइसोसोम के खोजकर्ता डी डुबे। आत्महत्या की थैली बार बार पूछा जाता है परीक्षा में, तो ये भी याद रखना है, लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहते हैं। इसका काम जो है वो पाचन है, ये जल अपघटन एंजाइम डालता है जिसके कारण जो है पाचन हो जाता है। और आरबीसी में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है, तो लाइसोसोम का काम कौन करता है आरबीसी में, तो वो प्लीहा करता है। प्लीहा को ब्लड बैंक कहते हैं। इतना तक याद रखना है, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो दोस्तों कोशिका में जो द्रव पाया जाता है उसको हम लोग कोशिका द्रव कहते हैं, और केंद्रिका में जो द्रव पाया जाता है, केंद्रक में जो द्रव पाया जाता है उसको हम लोग केंद्रिका द्रव कहते हैं। तो इन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो क्या बनता है, जीव द्रव बनता है। याद रहेगा आपको, जीव द्रव का खोज किसने किया था, पुरकिंजे। जीव द्रव के खोजकर्ता कौन थे, पुरकिंजे। और, और एक चीज़ याद रखना है कि जीव द्रव जो है वो रंगहीन होता है, यानी इसका कोई रंग नहीं होता है, यह एक रंगहीन द्रव होता है। और एक चीज़ याद रखना है कि जीव द्रव में 80% क्या पाया जाता है, जल पाया जाता है। जीव द्रव में 80% जल पाया जाता है। अगर इसमें 1% की भी जल की कमी हुई तो आपको प्यास लगेगी, और अगर 10% से अधिक की कमी हो गई तो आपकी मृत्यु हो सकती है। तो ये भी याद रखना है कि जीवद्रव्य में अगर एक परसेंट की कमी होती है तो हमें प्यास लगती है, जीवद्रव्य में अगर जल की दस परसेंट से अधिक कमी हो जाती है तो हमारी मृत्यु भी हो सकती है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं दोस्तों सिलिया तथा फ्लैजिला के बारे में। सिलिया फ्लैजिला एक बाल की तरह संरचना होता है इसका, ये कोशिका के बाहर होता है। इसका काम है कोशिका को गति प्रदान करना, कोशिका को गति प्रदान करना। आप, आपको मैं बता दूं कि सिलिया जो होता है ये स्मॉल साइज का होता है, फ्लैजिला थोड़ा बड़ा साइज का होता है। अब एग्जांपल में देख सकते हैं या फोटो में देख सकते हैं, यह सिलिया ये छोटी-छोटी निकली हुई रहती है, जबकि फ्लैजिला थोड़ी लंबी निकली होती है और यही जो है कोशिका को गति प्रदान करता है तथा इसका काम अवशोषण भी होता है, यानी पानी वगैरह का अवशोषण करना किसका काम होता है, इसका ये सिलिया तथा फ्लैजिला करते हैं। और, और एक चीज़ आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं, स्पर्म जो होता है वो गति जो करता है वो किसके कारण करता है, फ्लैजिला के कारण ही करता है। उसका, उसका जो पूंछ निकला हुआ रहता है उसी के कारण जो है स्पर्म गति कर सकता है। आपको यहाँ पूरा क्लियर हो गया होगा सिलिया तथा फ्लैजिला के बारे में। अब बढ़ते हैं हम लोग आगे। अब बात करते हैं दोस्तों लवक के बारे में। इसको इंग्लिश में प्लास्टिड कहते हैं। यह केवल plant cell यानी पादप कोशिकाओं में पाया जाता है, ठीक है। ये पादप कोशिकाओं में सबसे बड़ा कोशिकांग होता है। कोशिका के अंदर जो सबसे बड़े अंग होते हैं पादप सेल में, वो क्या होता है, लवक होता है। ये तीन प्रकार का होता है, एक तो हो गया आपका हरित लवक, दूसरा अवर्णी लवक, तीसरा वर्णी लवक। याद रहेगा आपको क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट तथा क्रोमोप्लास्ट। याद रहेगा आपको हरित लवक जो है ये पत्ती तथा तना में पाया जाता है। हरित लवक पत्ती तथा तना में पाया जाता है। इसका काम क्या है, भोजन का निर्माण करना। पत्ती तथा तना में पाया जाता है हरित लवक और इसका काम क्या है, भोजन का निर्माण करना। याद रहेगा आपको। दूसरा अवर्णी लवक, इसका काम जो है वो भोजन को एकत्र करके संग्रह करके रखना होता है। ये जो है जड़ में पाया जाता है। अवर्णी लवक कहाँ पाया जाता है, जड़ में पाया जाता है। इसका काम क्या है, भोजन को संग्रह करके रखना। और वर्णी लवक जो होता है, जिसको हम लोग क्रोमोप्लास्ट कहते हैं, यह फूल तथा बीज में पाया जाता है। यही जो है रंग प्रदान करता है, यही जो है रंग प्रदान करता है। फलों में जो रंग प्रदान करता है ये कौन करता है, ये करता है वर्णी लवक। याद रहेगा आपको। लवक तीन प्रकार के, एक तो हो गया आपका हरित लवक जो कि पत्ती तथा तना में पाया जाता है, यह भोजन का निर्माण करता है। दूसरा अवर्णी लवक, यह जड़ में पाया जाता है और भोजन को जो संग्रह करके रखता है यही कर, रखता है अवर्णी लवक, ठीक है। और तीसरा जो है वर्णी लवक जो कि फूल तथा बीज में होता है, यही जो है रंग प्रदान करता है फलों में, ठीक है। जैसे कि गाजर का जो रंग होता है लाल रंग, वो किसके कारण होता है, तो कैरोटीन के कारण होता है। टमाटर या फिर मिर्च का जो लाल रंग होता है वो लाइकोपिन के कारण होता है। चुकंदर का जो, चुकंदर में जो है, चुकंदर का रंग किसके कारण होता है, विटामिन के कारण। फलों का पीला रंग किसके कारण होता है, जेंथोफिल के कारण। याद रहेगा आपको ये सारा चीज। आपको मैं दोबारा से रिपीट करवा दे रहा हूँ। लवक तीन प्रकार का, एक होता है हरित लवक, दूसरा अवर्णी लवक, तीसरा वर्णी लवक। क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। हरित लवक पत्ती तथा तना में पाया जाता है जो कि भोजन का निर्माण करता है। दूसरा अवर्णी लवक जो कि जड़ में पाया जाता है, यह क्या करता है, भोजन को संग्रह करके रखता है। तीसरा वर्णी लवक, यह क्या करता है, यह करता है रंग प्रदान करता है। फूल तथा बीज में पाया जाता है, यह रंग प्रदान करता है। गाजर का, गाजर में जो है कैरोटीन पाया जाता है जिसके कारण गाजर का रंग जो है लाल हो जाता है। टमाटर तथा मिर्च में लाइकोपिन, चुकंदर में विटामिन, फलों का पीला रंग किसके कारण होता है, जेंथोफिल। याद रहेगा आपको। बढ़ते हैं नेक्स्ट। मैंने आपको ये पहले भी बताया था कि हमारा जो कोशिका है उसके अंदर जो केंद्रक पाया जाता है, कोशिका के अंदर जो केंद्रक पाया जाता है उसमें क्या पाया जाता है, गुणसूत्र पाया जाता है, उसी के अंदर डीएनए, जीन वगैरह ये सब पाए जाते हैं। तो ठीक है, ये आपको याद, अ, मैंने आपको पहले ही बताया था वीडियो के पहले ही कि केंद्रक के अंदर क्या पाया जाता है, गुणसूत्र पाया जाता है, और उसी के अंदर गुणसूत्र के अंदर ही क्या पाया जाता है, डीएनए आरएनए पाया जाता है, और उसी के अंदर डीएनए के अंदर क्या पाया जाता है, जीन पाया जाता है। ये चीज़ आपको क्लियर हो जानी चाहिए। डीएनए आरएनए जब पढ़ेंगे तो उसको विस्तार से पढ़ेंगे। पहले आपको इतना जानना है कि, अ, जो केंद्रक है उसके अंदर क्या पाया जाता है, गुणसूत्र पाया जाता है, और उसी के अंदर जो है डीएनए आरएनए, और उसके अंदर, अ, डीएनए के अंदर क्या पाया जाता है, जीन पाया जाता है। मानव शरीर में जो गुणसूत्र की संख्या होती है वो कितनी होती है, छियालीस होती है, यानी तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं मानव शरीर में। याद रहेगा आपको। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट। तो दोस्तों अब बात करते हैं कोशिका के प्रकार के बारे में। कोशिका दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रोकैरियोटिक, दूसरा यूकैरियोटिक। याद रहेगा आपको, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक जो हम लोग में कोशिकाएं पाई जाती है उसको यूकैरियोटिक कहते हैं। ये पूरी तरह से विकसित होती हैं, ये पादप तथा जंतु में पाया जाता है। ठीक है, पादप तथा जंतु में कौन सा, अ, कोशिका, अ, कोशिका पाया जाता है, यूकैरियोटिक कोशिका। इसमें जो श्वसन होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। मैंने आपको पहले ही बताया कि, अ, हमारे शरीर में जो श्वसन होता है वो आंतरिक श्वसन कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और दूसरा इसमें बाहरी कवर पाया जाता है, यूकैरियोटिक में बाहरी कवर पाया जाता है, ये पूरी तरह से विकसित होता है। ठीक है, जबकि प्रोकैरियोटिक छोटे जीव में पाया जाता है, बहुत ही छोटे, जिसको हम लोग नंगी आंखों से नहीं देख सकते हैं। ये आरंभिक कोशिका इसको कहते हैं। ये अविकसित होता है, इसमें केवल मुख्य अंग ही पाए जाते हैं, सभी अंग नहीं पाए जाते, कुछ कुछ मुख्य अंग पाए जाते हैं। ठीक है, जो कि जरूरी है। इसमें, अ, श्वसन जो होता है वो जीवद्रव्य में होता है, जीवद्रव्य द्वारा श्वसन होता है, जबकि यूकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है। नील हरित शैवाल जो छोटे छोटे जीव होते हैं वो प्रोकैरियोटिक के उदाहरण है। यह इसमें केंद्रक जो होता है वो अविकसित होता है, जबकि यूकैरियोटिक में पूरी तरह से विकसित केंद्रक होता है, इसमें बाहरी कवर नहीं पाया जाता है। ये सब चीज़ आपको याद रखना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों दो मिनट में एक बार फिर से इसको रिवीजन कर लेते हैं। मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, कोशिका होती है। हमारा शरीर जो है छोटे-छोटे कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, इसीलिए हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, कोशिका होती है। ठीक है, बहुत सारे कोशिका मिलकर उत्तक का निर्माण करते हैं, फिर बहुत सारे उत्तक मिलकर अंग का निर्माण करते हैं, बहुत फिर अंग मिलकर किसका निर्माण करते हैं, शरीर का निर्माण करते हैं। चलिए आगे मैंने आपको बताया कि कोशिका का अध्ययन cytology कहलाता है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, जो कि मृत कोशिका थी। उसके बाद मैंने आपको बताया कि जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने किया था, इसको ही जीवाणु का, जीवाणु विज्ञान के पिता कहते हैं, फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी। जीवाणु के खोजकर्ता कौन थे, एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। अगला मैंने आपको बताया कोशिका सिद्धांत, जो कोशिका सिद्धांत था जिसमें ये बताया गया था कि शरीर जो है हमारा, हमारा शरीर या फिर पौधों का शरीर जो है वो किससे मिलकर बना है, कोशिका से मिलकर बना है। इस, ये किसने बताया था, स्लाइडेन तथा स्वान ने बताया था। दोनों ने मिलकर एक सिद्धांत दिया था जिसको कोशिका सिद्धांत कहते हैं। नेक्स्ट मैंने आपको बताया था कि सबसे छोटी कोशिका क्या होती है, माइकोप्लाज्मा। सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है, शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका। उसके बाद मैंने आपको बताया कि मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका की किसकी होती है, स्पर्म की होती है। सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है, अंडाणु होती है। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको बताया कि सबसे लंबी कोशिका, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र की कोशिका। नेक्स्ट, कोशिका के अंग के बारे में मैंने आपको बताया, कोशिका झिल्ली जो होती है कोशिका की बाहरी परत को कहते हैं। इसी के अंदर हमारा शरीर में जो है सारे कोशिका के अंग जो होते हैं, मतलब कोशिका के सारे अंग कोशिका झिल्ली के अंदर में ही बंद रहते हैं। ये एनिमल तथा प्लांट मतलब जंतु कोशिका तथा प्लांट कोशिका दोनों में पाया जाता है। यह प्रोटीन की बनी होती है। कोशिका झिल्ली किसकी बनी होती है? प्रोटीन की। उसके बाद मैंने आपको बताया कोशिका भित्ति के बारे में। यह केवल पादपों में पाया जाता है। यह किसकी बनी होती है? कोशिका भित्ति सेल, सेलुलोज की बनी होती है। इसका काम है सुरक्षा तथा आकार प्रदान करना। यह जो है कोशिका भित्ति जो है ये जीवाणु में जो कोशिका भित्ति पाया जाता है उसको बोलते हैं पेप्टिडोग्लाइकन, जबकि कवक में जो कोशिका भित्ति पाई जाती है उसको काइटिन बोलते हैं। नेक्स्ट, माइटोकॉन्ड्रिया का खोज किसने किया था? अल्टमैन। इसका काम है आंतरिक श्वसन तथा ऊर्जा का निर्माण करना। इसे ऊर्जा घर या पावर हाउस भी कहते हैं क्योंकि इसमें ऊर्जा का निर्माण होता है। इसके आंतरिक दीवार को क्रिस्टी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक दीवार को क्या कहते हैं? क्रिस्टी कहते हैं। इसके बाद मैंने आपको बताया गोल्जी का, इसका मुख्य काम मैंने आपको बताया परिवहन का था। खोज किसने किया था? Camillo Golgi. नेक्स्ट मैंने आपको बताया रसधानी, जल को संग्रह करके कौन रखता है? रसधानी। ये पादपों में बड़ा होता है जबकि जंतु में छोटा होता है। नेक्स्ट मैंने आपको बताया तारक काय, इसकी खोज बोवरी ने किया था। इसका काम है कोशिका विभाजन। तंत्रिका कोशिका जो है 90% पाई जाती है ब्रेन में, इसमें कोशिका विभाजन नहीं होता है। ग्लियल सेल जो 10% पाया जाता है, इसी में कोशिका विभाजन होता है। लीवर में सबसे तेज कोशिका विभाजन होता है। मैंने आपको नेक्स्ट बताया अंतःप्रद्रव्य जालिका, ये इसका मुख्य काम क्या है? आंतरिक कंकाल का काम करता है। ये स्ट्रक्चर प्रदान करता है कोशिका को। और इसको लिखा मैंने नहीं है, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और इसमें दो हिस्सा होता है, एक तो स्मूथ होता है जो कि चिकना हिस्सा होता है, दूसरा रफ होता है। चिकना हिस्सा में वसा का निर्माण होता है, जबकि रफ हिस्सा में राइबोसोम पाया जाता है जो कि प्रोटीन का निर्माण करता है। राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन का निर्माण करता है। खोजकर्ता कौन थे राइबोसोम का? पोलेट। ये सत्तर सत्तर एस और अस्सी एस दो प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। सत्तर एस नील हरित शैवाल में, जबकि अस्सी एस जो है हम लोग में और पादपों में पाया जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहते हैं? राइबोसोम को, क्योंकि इसमें प्रोटीन का निर्माण होता है तो इसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। नेक्स्ट मैंने आपको बताया केंद्रक, इसके खोजकर्ता कौन थे? Robert Brown. कोशिका का दिमाग कहते हैं क्योंकि ये सारे कोशिकाओं को जो है कंट्रोल करता है। इसके अंदर क्रोमोसोम पाया जाता है, उसी के अंदर डीएनए जीन ये सब पाया जाता है। तो सबसे बड़ा कोशिकांग जो है हमारे शरीर की सबसे मतलब कोशिका के अंदर सबसे बड़ा कोशिकांग कौन है? केंद्रक है। और सबसे छोटा कोशिकांग कौन है? राइबोसोम। इसको भी मैंने नहीं लिखा, नोट डाउन कर लीजिएगा। केंद्रक में 80% प्रोटीन पाया जाता है और 10% डीएनए पाया जाता है। लाइसोसोम के खोजकर्ता डीडुवे, इसको आत्महत्या की थैली कहते हैं क्योंकि ये जब कोशिकांग काम नहीं करते हैं तो ये खुद को ब्लास्ट कर लेता है। इसका काम पाचन है, ये जल अपघटन एंजाइम छोड़ता है जिससे पाचन होता है। ये RBC red blood cell blood जो है ये आपको मैंने ब्लड में बताऊंगा कि ब्लड जो है उसमें दो हिस्सा होता है, एक तो प्लाज्मा होता है, दूसरा जो है रुधिराणु होता है। उसके अंदर रुधिराणु में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स ये सब पाए जाते हैं। तो आरबीसी जो होता है उसमें लाइसोसोम नहीं पाया जाता है, लाइसोसोम नहीं पाया जाता है। लाइसोसोम का काम कौन करता है आरबीसी में? तो वो प्लीहा करता है। प्लीहा ही जो है मरे हुए आरबीसी के अंदर जो मरे हुए कोशिका है उसका पाचन कौन करता है? आरबीसी करता है। और आरबीसी को ही जो है प्लीहा को आरबीसी का कवर कहते हैं। ब्लड बैंक किसको कहते हैं? प्लीहा को ही कहते हैं, क्योंकि वहीं ब्लड जो है हमारा एकत्रित रहता है। नेक्स्ट, कोशिका में जो जीवद्रव्य पाया जाता है उसकी खोजकर्ता कौन थे? पुरकिंजे। कोशिका द्रव्य जो है, कोशिका द्रव्य जो कोशिका के अंदर पाया जाता है और केंद्रिका द्रव्य जो केंद्रक के अंदर पाया जाता है, दोनों मिलकर जीवद्रव्य का निर्माण करते हैं। यह रंगहीन होता है, यानी इसका कोई कलर नहीं होता है। इसमें 80% जल होता है। 1% की कमी अगर जीवद्रव्य में हो गई तो आपको प्यास लगती है और 10% की अगर कमी होती है तो मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट मैंने आपको बताया सिलिया फ्लैजिला, ये गति प्रदान करता है कोशिका को और अवशोषण का काम भी करता है। सिलिया यानी स्मॉल साइज का होता है और फ्लैजिला बड़े साइज का होता है। स्पर्म की गति इसी के कारण होती है, याद रहेगा आपको। और अगला मैंने आपको बताया लवक, प्लास्टिड, यह केवल पादपों में पाया जाता है। पादपों में सबसे बड़ा कोशिकांग क्या होता है? लवक ही होता है, याद रहेगा आपको। हरित लवक, अवर्णी लवक तथा वर्णी लवक। लवक तीन प्रकार के, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट तथा क्रोमोप्लास्ट। हरित लवक जो है पत्ती तथा तना में पाया जाता है, अवर्णी लवक जड़ में पाया जाता है और वर्णी लवक फूल तथा बीज में पाया जाता है। हरित लवक जो है भोजन का निर्माण करता है, अवर्णी लवक भोजन को जमा करके रखता है और वर्णी लवक जो है रंग प्रदान करता है। नेक्स्ट मैंने आपको बताया कि गाजर का लाल रंग कैरोटीन के कारण, टमाटर और मिर्च का जो लाल रंग है वो किसके कारण होता है? लाइको, लाइकोपिन के कारण। चुकंदर में विटा, विटानोन होता है, जबकि फलों का पीला रंग क्या होता है? किसके कारण? जेंथोफिल के कारण। ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। हमारे शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? 23 जोड़ा यानी 46 होता है। गुणसूत्र कहाँ पाया जाता है? तो केंद्रक में पाया जाता है। गुणसूत्र के अंदर ही डीएनए पाया जाता है और उसी के अंदर जीन पाया जाता है। अगला मैंने आपको बताया कोशिका के प्रकार दो प्रकार का होता है, प्रोकैरियोटिक जो कि छोटे-छोटे होते हैं, बहुत ही छोटे, और यूकैरियोटिक जैसे हम लोग हो गए, पादप वगैरह ये सब आते हैं। तो प्रोकैरियोटिक जो होती है वो अविकसित, अविकसित होता है। इसमें जो है कोशिका जो है पूरी तरह से विकसित नहीं होती है, इसमें बहुत सारे अंग नहीं पाए जाते, केवल मुख्य अंग पाए जाते हैं। जबकि यूकैरियोटिक पूरी तरह से विकसित होती है, इसमें सारे अंग पाए जाते हैं। इसमें श्वसन जो होता है, प्रोकैरियोटिक में श्वसन कहाँ होता है? जीवद्रव्य द्वारा होता है, जबकि यूकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है। प्रोकैरियोटिक के एग्जाम्पल नील हरित शैवाल, जबकि यूकैरियोटिक तो जैसे पादप हम लोग जो है इसमें हम लोग में तो पाया जाता है यूकैरियोटिक, और इसमें केंद्रक अविकसित होता है। प्रोकैरियोटिक मैंने आपको जैसे कि बताया बहुत सारे अंग नहीं पाए जाते हैं और बहुत सारे अंग अविकसित होते हैं, जबकि यूकैरियोटिक में सभी का अंग विकसित होते हैं और सभी अंग पाए जाते हैं। इसमें बाहर प्रोकैरियोटिक में बाहरी कवर नहीं होता, जबकि यूकैरियोटिक में बाहरी कवर होता है। ठीक है, आशा करता हूँ कि आपको बहुत बढ़िया तरीके से koshika समझ में आई होगी। बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे koshika में और भी बहुत कुछ है जो कि हम लोग आगे पढ़ेंगे। koshika में अगर इतना पढ़ लेते हैं तो आशा करता हूँ कि आपके क्वेश्चन लगभग लगभग नहीं छूटेंगे परीक्षा में। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो आप सबको बढ़िया लगा है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।